फाइनेंस, बिजनेस, इकोनॉमी, देश विदेश में क्या हो रहा है, इन सब चीज़ों में मेरा दूर दूर तक कोई भी इंटरेस्ट नहीं था। मैं ऐसी इंसान थी जिसकी ना तो जीके अच्छी थी और जिसने ना कभी न्यूज़पेपर पढ़ा हो टू अंडरस्टैंड कि ग्लोबल इकोनॉमी में या इंडियन इकोनॉमी में क्या हो रहा है। तो जब मैंने एमबीए इंटरव्यूज देने थे या जॉब इंटरव्यूज देने थे, ये मेरे लिए सबसे बड़ा चैलेंज था, क्योंकि हर इंटरव्यूअर जानना चाहेगा कि आपकी करंट अवेयरनेस है कैसी। अब क्योंकि मैं भी एक बिगिनर थी तो मैं इस वीडियो में आपसे पांच ऐसे वे शेयर करना चाहती हूँ जिससे आप बिजनेस, इकोनॉमी और फाइनेंस के बारे में इजीली सीख सकते हो और अपने आने वाले इंटरव्यूज के लिए प्रिपेयर्ड रह सकते हो। तो हम स्टार्ट करते हैं पहली वेबसाइट के साथ जो मेरी रिकमेंडेशन है, which is Bloomberg Quint. जिस समय मैं तैयारी कर रही थी उस समय इसका नाम था ब्लूमबर्ग क्विंट, लेकिन आज की डेट में ये बीक्यू प्राइम के नाम से जाना जाता है। And to be very honest, ये वो ऐसा एक सोर्स था जिसने मुझे इंटरेस्ट डेवलप करने में हेल्प किया in business and economy. I am pretty sure कि आपके साथ ये जरूर होता होगा कि जब भी आप कभी कोई बिजनेस न्यूज़पेपर पढ़ते हो या कोई न्यूज़ चैनल लगाते हो जिस पे बिजनेस न्यूज़ आ रही हो, आधी से ज्यादा चीजें आपके सिर के ऊपर से निकल जाती होंगी। वेल, मेरे साथ भी ऐसा ही होता था, which is why जब मुझे ब्लूमबर्ग क्विंट के बारे में पता चला, एंड वो मुझे कैसे पता चला, क्योंकि मैं एक दिन यूट्यूब सर्च कर रही थी और मुझे इनका यूट्यूब चैनल दिख गया। आप उसको डेफिनेटली चेकआउट करना, it is a wonderful channel. इन्होंने इतने सिंप्लीफाइड वे में बिजनेस और इकोनॉमी के बारे में समझा रखा था कि मेरा इंटरेस्ट डेवलप होने लगा इन those topics. अगर मैं आपको इनके चैनल का एक रन थ्रू दिखाऊं तो आप देखोगे कि बहुत सारे बिजनेसमैन, सीईओ, स्टॉक मार्केट के एनालिस्ट, वेंचर कैपिटलिस्ट, इन सब के साथ इनके इंटरव्यूज यहाँ पर आते रहते हैं और वो इंटरव्यूज काफी सिंपल लैंग्वेज में होते हैं। हर वीडियो में ये एम करते हैं कि आपको चाहे फाइनेंस और इकोनॉमी की कोई नॉलेज हो या ना हो, ये उन चीजों को आपके लिए सिंप्लीफाई करेंगे, ब्रेक डाउन करेंगे। मुझे इस चैनल की सबसे अच्छी बात ये लगती है कि यहाँ पर एक से दो मिनट की वीडियोस आती हैं, यानी कि ये पूरी की पूरी वीडियो जो आप डिटेल में देखना चाहो तो लाइव सेक्शन में भी देख सकते हो, उसका जो क्रक्स है या उसके जो मेन पार्ट्स हैं उसके शॉर्टर वर्जन को ये वीडियो की तरह अपलोड करते हैं। सो कम टाइम इन्वेस्ट करके आप काफी कुछ सीख सकते हो। इस चैनल का एक एडिशनल बेनिफिट ये है कि इनके सारे के सारे इंटरव्यूज इंग्लिश में हैं। अब जब आप किसी को इंग्लिश में बात करते देखते हो, और वो भी बहुत हाईफाई इंग्लिश नहीं, बेसिक इंग्लिश, उसका फायदा ये होता है कि आपके कम्युनिकेशन स्किल्स डेवलप होते हैं। तो इस चैनल के थ्रू आप ना सिर्फ अपनी नॉलेज बिल्ड कर पाओगे, बट साइमल्टेनियसली आपके कम्युनिकेशन स्किल्स भी डेवलप होते जाएंगे। मेरी लिस्ट में दूसरा सोर्स है फिन शॉर्ट्स।
फिन शॉर्ट्स एक तीन मिनट का डेली न्यूज़लेटर है, यानी कि इनका हर कंटेंट पीस आप तीन मिनट में पढ़ सकते हो और ये रोज आपको सिर्फ एक पीस देंगे, या तो ऑन फाइनेंस या on business. Fin shorts actually बनाया ही इस विजन के साथ गया था कि जो फाइनेंस की नॉलेज और न्यूज़ है उसको हम कैसे बहुत ही सिंपल शब्दों में एक ऐसे इंसान को बता सकते हैं, मेरे जैसे इंसान को जिसको फाइनेंस की कोई नॉलेज ना हो। इनका हर एक आर्टिकल बहुत ज़्यादा रिसर्च से बनाया जाता है और बहुत ही हाई क्वालिटी का होता है। अब ये चीज़ मुझे कैसे पता है कि इनके हर आर्टिकल के पीछे बहुत रिसर्च आती है? Well that is because Fin Shorts के जो फाउंडर्स हैं वो मेरे ही सीनियर्स हैं from I I M Ahmedabad and उनकी लिंक्डइन प्रोफाइल्स को मैंने काफ़ी क्लोजली फॉलो किया है। उनकी ये जो जर्नी है जहां वो सिर्फ कुछ चुनिंदा लोगों तक पहुंचे थे एंड आज वो पाँच लाख लोगों तक डेली एक न्यूज़लेटर पहुंचा रहे हैं, that is phenomenal. जब हम सब आई I am Ahmedabad में पढ़ रहे थे, यानी कि दो हज़ार उन्नीस की बात है, तब फिन शॉर्ट्स लॉन्च हुआ था एंड हमारे कॉलेज में इसका इतना बज़ था because placements की तैयारी के लिए जो इन्फोग्राफिक्स इनकी वेबसाइट पे अवेलेबल थे, जो डेटा पॉइंट्स इनकी रिसर्च में अवेलेबल थे, वो कहीं और नहीं थे। सबसे अच्छी बात यह है कि Fin Shorts are absolutely free, आपको सिर्फ अपनी ईमेल देनी होती है और रोज आपको एक हाई क्वालिटी आर्टिकल खुद ब खुद डिलीवर हो जाएगा in very simple language. So definitely check it out. And before we move forward, let me give a shout out to today's sponsor which is Ditto insurance. Fin Shorts Jin founders का इनिशिएटिव है, उन्होंने ही डिटो इंश्योरेंस भी लॉन्च किया है। वो आई I am Ahmedabad के मेरे वही सीनियर्स हैं जिन्होंने डिसाइड किया कि इंडिया में आ रही इंश्योरेंस की प्रॉब्लम, जो लोगों को कंफ्यूजन हो रही है, हम उसे भी सॉल्व करेंगे। तो मैंने फेब के महीने में अपनी जॉब छोड़ दी थी एंड मेरे पास तब से अब तक कोई भी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं है। तो जब डिटो ने रीच आउट किया, I was like बहुत बढ़िया मौका है, मैं एक बार समझ लेती हूँ उनके इंश्योरेंस एडवाइजर से बात करके कि क्या पॉलिसी लेनी चाहिए मुझे। मैंने उनके साथ एक फ्री कॉल बुक किया। ये कॉल 45 मिनट्स तक चला एंड उनके इंश्योरेंस एडवाइजर ने मुझ जैसे पर्सन को, जिसको कुछ नहीं पता इंश्योरेंस के बारे में, इतने अच्छे से सारी टर्म्स के बारे में समझाया कि I knew exactly which policy to buy after that call. Ditto की सबसे अच्छी बात पता क्या थी? उन्होंने मुझे बिल्कुल भी दोबारा कॉल नहीं किया टू से कि ये पॉलिसी ले लो। This was the only call I had, क्योंकि उनका मकसद है आपको एजुकेट करना अबाउट इंश्योरेंस। तो आपका कोई भी डाउट हो regarding insurance, just book a free call with Ditto. मैं इनकी फ्री कॉल बुक करने का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में डाल दूंगी, आप डेफिनेटली चेकआउट करना और हर उस पर्सन को भी बताना जिसको इंश्योरेंस को लेके कोई भी डाउट हो। अब आगे बढ़ते हैं अगले रिसोर्स की तरफ, which is mint. Mint एक ऐसा न्यूज़पेपर है जिसने मुझे इंटरव्यूज के दौरान बिल्कुल भी ये फील नहीं कराया कि मैं एक न्यूज़पेपर पढ़ रही हूँ।
इसके कुछ ओपिनियन आर्टिकल्स आते हैं जो बहुत ही अच्छे हैं। ये आर्टिकल्स इनफैक्ट उन लोगों को भी रिकमेंड किए जाते हैं जो अलग अलग कंपेटिटिव एग्जाम्स देते हैं और जिनकी इंग्लिश उतनी अच्छी नहीं होती। लेकिन ये भी बात सच है कि ये आर्टिकल्स में जो इंग्लिश यूज़ की होती है वो थोड़ी सी हाई लेवल की होती है। अब क्योंकि आर्टिकल्स अच्छे हैं, मिस नहीं करने चाहिए, लेकिन इंग्लिश थोड़ी टफ यूज होती है, that is why मैं आपको एक वेबसाइट रिकमेंड करती हूँ जो आपको हेल्प करेगी इनको सिंप्लीफाई करने में। That website is called Rewordify. Rewordify website में अगर आप कोई भी चीज़ डालते हो तो उसमें जो भी कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स होते हैं वो उसको सिंप्लीफाई करके प्रेजेंट कर देता है। तो आपको करना क्या है, आपने मिंट के आर्टिकल्स को एज it is copy करना है, रीवर्डिफाई में पेस्ट करना है, तो जो भी कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स होंगे उनको ये वेबसाइट सिंप्लीफाई कर देगी। तो अब आप आर्टिकल्स भी इंजॉय कर सकते हो, नॉलेज भी गेन कर सकते हो और साथ ही साथ थोड़ी इंग्लिश भी इंप्रूव हो जाएगी। तो आप इसको जरूर चेकआउट करना एंड मुझे भी बताना कि आपको मिंट की वेबसाइट कैसी लगी। Fourth resource is InShorts. जब मैं एमबीए इंटरव्यूज की तैयारी कर रही थी उस समय मैं एक कॉलेज स्टूडेंट थी, तो मेरे पास काफ़ी हद तक फ्री टाइम होता था दिन में। लेकिन अब प्रॉब्लम ये थी कि मुझे न्यूज़पेपर से पढ़ना बहुत ही बोरिंग लगता था और इतनी लंबी न्यूज़ पढ़ना तो वैसे ही बहुत बोरिंग लगता था, which is why मेरे फादर ने मुझे एक ऐसी ऐप रिकमेंड की थी जिसमें बहुत ही कम शब्दों में और बहुत ही क्रिस्पली एक न्यूज़ कम्युनिकेट होती थी, and that app was InShorts. InShorts की खास बात यह है कि जो भी आज की डेट में हो रहा होगा ये आपको रेगुलरली एंड टाइमली अपडेट करती रहेगी और बहुत ही बेसिक शब्दों में उस न्यूज़ को समझाती रहेगी। जिस तरह आप इंस्टाग्राम स्क्रॉल करते रहते हो उसी तरह आप इन शॉर्ट्स की फीड को भी सिंपली स्क्रॉल करते हुए रह सकते हो। एंड अगर कोई भी न्यूज़ पीस आपको इंटरेस्टिंग लगता है, आपको उसकी डिटेल जाननी है, तो सिंपली लेफ्ट स्वाइप करो एंड वो उसकी background story and current updates आपके साथ शेयर कर देगा। इन शॉर्ट्स को मैं सबसे ज़्यादा तब यूज़ करती थी जब मैं कभी भी ट्रैवल कर रही होती थी और बहुत टाइम होता था, उस समय मैं सिंपली फिन शॉर्ट्स को स्क्रॉल करती रहती थी। लेकिन यहाँ मैं आपको एक सजेशन ज़रूर देना चाहूँगी कि आप इन शॉर्ट्स ऐप की नोटिफिकेशन बंद कर देना, क्योंकि इतने ज़्यादा न्यूज़ पीसेस कभी-कभी आने लग जाते हैं कि it becomes very disturbing. तो आप इसको तब यूज़ करो जब आपके पास फ्री टाइम है, क्योंकि that way it will be a wonderful resource to utilize your time well. Fifth resource is Google Discover. Google Discover कोई वेबसाइट नहीं है, कोई ऐप नहीं है, इसकी स्टैंड अलोन कोई भी ऐसी ऐप नहीं है जो आप डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन गूगल डिस्कवर एक बहुत ही अच्छा टूल है नॉलेज लेने के लिए about any topic. It can be finance, economy, business, general knowledge, anything at all, क्योंकि गूगल से ज़्यादा अच्छे से आपको कोई भी नहीं जानता है। सो गूगल डिस्कवर क्या करता है, वो आपके इंटरेस्ट के हिसाब से, आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से और आपकी प्रीवियस सर्च हिस्ट्री के हिसाब से आपको वो आर्टिकल्स दिखाता है जो इस समय न्यूज़ या ट्रेंडिंग है। आप अपनी गूगल फीड को कस्टमाइज कर सकते हो। तो आप गूगल ऐप पे जाओ, अपनी फोटो पे क्लिक करो, सेटिंग्स, Personalisation, manage your interest. अब आप योर इंटरेस्ट पे क्लिक करो और थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करो। अब आपको वो सारे इंटरेस्ट दिखाई दे जाएंगे जिनके बारे में आप सर्च तो कर रहे हो लेकिन ऑलरेडी वो आपके एडेड टॉपिक्स नहीं हैं। तो जब आप इन पे क्लिक कर लोगे गूगल को पता लग जाएगा कि आप ये आर्टिकल्स चाहते हो। So definitely check it out. And अगर आपको ये गूगल फीड कस्टमाइज करने के बारे में पहले से नहीं पता था, कमेंट में येस ज़रूर लिखना। मैं इनफैक्ट देखना चाहती हूँ कि कितने लोगों के लिए ये नई इन्फॉर्मेशन थी। अगर आप एक बिगिनर हो तो I truly hope it helps you. Thank you so much for watching this guys and all the very best.